स्वागत है आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। हमने एक सीरीज की शुरुआत की थी जिसमें हम gk के क्वेश्चंस कर रहे थे इंपॉर्टेंट, लगभग 2000 क्वेश्चंस करने वाले थे, उसी को आगे हम बढ़ाएंगे, ठीक है। इससे पहले हम 500 क्वेश्चंस कर चुके हैं, आपने नहीं देखे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो का first question. Who among the following is associated with songs from prison और translation of ancient Indian religious relics in India? निम्न में से कौन सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से जुड़ा हुआ है जो भा-, प्राचीन भारतीय धार्मिक गीतों का अंग्रेजी में अनुवाद है? ऑप्शन है आपके पास लाला लाजपत राय, मोहनदास करमचंद गांधी, वीर सावरकर या फिर सरोजनी नायडू। क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास मोहनदास करमचंद गांधी, महात्मा गांधी से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके पास, who was known as grand old man of India? Bharat के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में किसे जाना जाता था? ऑप्शन है आपके पास फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयबजी या फिर गोपाल कृष्ण गोखले, किसे कहा जाता था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर भी बी हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था। First communication minister of independent India, स्वतंत्र भारत के पहले संचार मंत्री। ऑप्शन है आपके पास जगजीवन राम, श्याम प्रसाद मुखर्जी, सी डी देशमुख या फिर रफ़ी अहमद किडवाई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो होगा ये होगा डी, रफ़ी अहमद किडवाई। और इनके नाम से एक, एक आपकी नेशनल एकेडमी भी है, R A K N P A, Rafi Ahmad Kidwai national postal academy. तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कम्युनिकेशन मिनिस्टर कौन हो जाएंगे आपके? Rafi Ahmad. Gross national happiness is measured in which country? सकल राष्ट्रीय खुशी को किस देश में मापा जाता है? श्रीलंका, भूटान, नेपाल या फिर जापान। तो किस में मापा जाता है? भूटान में मापा जाता है। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Sattriya is a dance form in which state? Sattriya किस राज्य का नृत्य शैली है? ठीक है, कौन से राज्य में आपका नृत्य है? ऑप्शन है आपके पास राजस्थान, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश या फिर आसाम। तो सथरिया जो है आसाम का लोक नृत्य है। डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। First postage stamp in India, Bharat में पहला डाक टिकट। ऑप्शन है आपके पास मुल्तानी डाक, उसके बाद है सिंधे डाक, पहाड़ी डाक या फिर बॉम्बे सैपर्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर जो होगा ये होगा सिंधे डाक, 1852 में इसे जारी किया गया था। अगला क्वेश्चन आपके पास seventy third amendment to constitution brings which change? संविधान में तिहत्तरवें संशोधन से कौन सा परिवर्तन आया? ऑप्शन है आपके पास एंटी डिफेक्शन लॉ, उसके बाद है Panchayati Raj, GST goods and service tax को लाया गया, या फिर EWS economically weaker section इसको लाया गया। तो आपके सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में क्या किया गया? पंचायती राज को लागू किया गया। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके Siliguri corridor also known as chicken's neck is in which state? Siliguri corridor जिसे चिकन नेक के नाम से भी, नेक के नाम से भी जाना जाता है, किस राज्य में है? सिक्किम, वेस्ट बंगाल, आसाम या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो ये आपका वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में स्थित है। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, Bhaichung Bhutia is renowned for which of the following sports. Bhaichung Bhutia निम्न में से किस खेल के लिए प्रसिद्ध हैं? ऑप्शन हैं आपके पास टेनिस, स्विमिंग, फुटबॉल या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये फुटबॉल में प्रसिद्ध है, सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Loktak lake is in which of the following states. Loktak झील जो है निम्न में से किस राज्य में है? मेघालय, मणिपुर, महाराष्ट्र या फिर हिमाचल प्रदेश। तो लोकटक झील जो है मणिपुर में स्थित है, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, known as the father of the nation, राष्ट्रपिता के रूप में किसे जाना जाता है? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर सरदार पटेल। तो किसे कहा जाता है? महात्मा गांधी को कहा जाता है। ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Which river is also known as Dakshin Ganga, किस नदी को दक्षिण गंगा भी कहा जाता है? ब्रह्मपुत्रा, गोदावरी, यमुना या फिर पद्मा। तो किसे कहा जाता है? गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। Right to freedom of speech is अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, ठीक है। क्या है ये हमारे पास? फंडामेंटल राइट है, फंडामेंटल ड्यूटी है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल में आता है या इनमें से कोई भी नहीं। तो right to freedom to speech, ठीक है, बोलने की स्वतंत्रता हमारे पास क्या है? मौलिक अधिकारों में आता है। थर्टींथ की ए ऑप्शन आपके पास सही हो जाएगी। Bangladesh was carved out of which Indian state after partition. विभाजन के बाद बांग्लादेश किस भारतीय राज्य से अलग हुआ था? उत्तर प्रदेश, गुजरात, पंजाब या फिर बंगाल। तो किससे हुआ था? यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी, बंगाल से हुआ था। अगला क्वेश्चन आपके पास, fathometer is used to measure. Fathometer का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? अर्थक्वेक्स, ठीक है, भूकंप को, ओशियन डेप्थ या फिर महासागर की गहराई, रेनफॉल या फिर साउंड इंटेंसिटी। किसको मापने के लिए किया जाता है? ओशियन डेप्थ, महासागर की गहराई, ठीक है, तो बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Who amongst the following is a famous, famous sarod player, इनमें से कौन सा प्रसिद्ध सरोद वादक है? ऑप्शन है अमजद अली खान, राम नारायण, जाकिर हुसैन या फिर हरि प्रसाद चौरसिया। तो हरि प्रसाद चौरसिया क्या है? बांसुरी वादक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, अमजद अली खान को सरोद वादक प्लेयर के रूप में जाना जाता है, ठीक है, ये फेमस थे उसमें। अगला क्वेश्चन है, Madhubani a style of folk painting is popular in which of the following state in India. लोक चित्रों की एक शैली मधुबनी भारत के निम्न में से किस राज्य में लोकप्रिय है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या फिर बिहार। तो किस में है? बिहार में, ठीक है, मधुबनी बिहार में है। अगला क्वेश्चन है, which of the following temples of India is also known as black pagoda. Bharat के निम्न में से किस मंदिर को ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है आपके पास बृहदेश्वर मंदिर तंजोर, उसके बाद है सन टेम्पल कोणार्क, उसके बाद है मीनाक्षी टेम्पल मदुरई या फिर जगन्नाथ टेम्पल पुरी। तो किसको जाना जाता है? सन टेम्पल कोणार्क, ठीक है, और कहाँ पे है? उड़ीसा में है।
Match the following is और are not correctly match, हमें बताना है कौन सा सही ढंग से मिलान नहीं किया गया है। ऑप्शन है आपके पास चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ, उसके बाद आपके पास खेड़ा सत्याग्रह 1918 में हुआ, ये भी सही है, ये भी सही है। उसके बाद अहमदाबाद मिल स्ट्राइक 1988, 18 में हुई, ये भी सही है। रोल्ट एक्ट सत्याग्रह 1999 में हुआ, ये भी सही है। तो all the above are correct हो जाएगा, यहाँ पे नहीं है कोई भी, ठीक है, इसको हम छोड़ रहे हैं, लेकिन ये सारे ही क्या है आपके बिल्कुल सही हैं। अगला क्वेश्चन है, which pass connects Himachal Pradesh and Tibet, कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश और तिब्बत को जोड़ता है? ऑप्शन है शिपकिला, नाथुला, उसके बाद है बनिहाल दर्रा या फिर सोजिला दर्रा। तो कौन सा दर्रा जोड़ता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा शिपकिला दर्रा जो है हिमाचल को तिब्बत से जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपके यहाँ से, in which list of the Indian constitution is the citizenship included, भारतीय संविधान की किस सूची में नागरिकता शामिल है? ऑप्शन है आपके पास state list, concurrent list, union list या फिर कॉमन लिस्ट। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास यूनियन लिस्ट में ये शामिल है, किया गया है। अगला क्वेश्चन आपके पास, whom does the chief minister give his resignation to, मुख्यमंत्री अपना इस्तीफा किसे दे सकता है? Prime minister, chief justice of high court, governor of the state या फिर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो किसे दिया जा सकता है? ठीक है, गवर्नर ऑफ the state, राज्य के राज्यपाल को दिया जा सकता है। Who is the first Indian woman to win an Asian Games gold in 400 meter run? एशियाई खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? ऑप्शन है आपके पास M L Valsamma, P T Usha, Kamaljeet Sandhu या फिर कर्णम मल्लेश्वरी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका ऐसे एम एल वलसमा ने जीता था। अगला क्वेश्चन है, what is the approximate height of Kanchenjunga? ठीक है, कंचनजंगा की लगभग ऊंचाई कितने मीटर है? ऑप्शंस आपके पास seven thousand eight hundred, eight thousand eight hundred, eight thousand two hundred या फिर 8600। तो अप्रोक्सीमेट आप कहें तो 8600 हो जाएगा, लेकिन आप एक्चुअल की बात करें 8586 मीटर है। अगला क्वेश्चन है, Khasi hill is situated in which part of India? Khasi hill Bharat के किस भाग में स्थित है? नॉर्थन ई पार्ट या फिर ईस्टर्न पार्ट, साउथर्न या फिर वेस्टर्न पार्ट। तो किस पार्ट में स्थित है ये? नॉर्थर्न पार्ट में। और ये कहाँ पे है? मेघालय में स्थित है। तो आपकी ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। Who is the executive head of government of India? Bharat सरकार में कार्यकारी प्रमुख कौन होता है? Prime minister, president, home minister या फिर डिफेंस मिनिस्टर। तो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री जो भी होता है प्रेसिडेंट का वही होता है। तो आपकी ऑप्शन सही हो जाएगी। What type of citizenship is there in India? Bharat में किस प्रकार की नागरिकता है? ऑप्शन है आपके single citizenship, dual citizenship, multiple citizenship या फिर ऑल the above, ये सभी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा ये भारत में सिंगल सिटीजनशिप है, एकल नागरिकता है।
Article 38 one is related with अनुच्छेद 38 एक का संबंध किससे है? Directive principle, fundamental right, property right या फिर ड्यूटी से? तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल से संबंधित है, ए ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Avani Lekhara is related to which sports? Avani Lekhara का संबंध किससे है? शूटिंग, टेनिस, बैडमिंटन या फिर चेस? तो किससे है? शूटिंग से। इनसे पंगा नहीं लेना, गोली मार देंगी। चलिए अगला है आपके पास, which national highway is the longest in India? Bharat में कौन सा राष्ट्रीय राज्य मार्ग सबसे लंबा है? N H forty four, N H forty eight, N H fifty two या फिर एन एच थर्टी। तो कौन सा एन एच फोर्टी फोर है? थर्टी की सही ऑप्शन आपके पास आ जाएगी ए। अगला क्वेश्चन है आपका, Statue of Liberty situated in which country? Statue of Liberty किस देश में स्थित है? यूएसए, फ्रांस, इंग्लैंड या फिर जर्मनी? तो यूएसए न्यूयॉर्क में स्थित है, ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Birsa Munda was from which state? Birsa Munda किस राज्य से थे? हरियाणा, झारखंड, तमिलनाडु या फिर उत्तर प्रदेश? तो किससे थे? झारखंड, रांची से थे। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। For development of moral values role of which one of these is important? नैतिक मूल्यों के विकास के लिए इनमें से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण है? फैमिली, सोसाइटी, टीचर या फिर ऑल ऑफ these. तो इन सभी की ज़रूरी है, ठीक है, फैमिली, सोसाइटी, टीचर सभी की है। डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Where is Zojila pass is located? Zojila दर्रा जो है कहाँ पर स्थित है? जे एंड के, लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड? तो ये आपका लद्दाख में स्थित है। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Who is known as father of Indian unrest? भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी या फिर बाल गंगाधर तिलक? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास D, Bal Gangadhar Tilak. Who gave the slogan go back to Vedas? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? राजा राम मोहन राय, एनी बेसेंट, दयानंद सरस्वती या फिर स्वामी विवेकानंद? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, who among the following scientists got two Nobel prizes of which one was in peace? निम्न में से किस वैज्ञानिक को दो नोबेल पुरस्कार मिले जिसमें से एक शांति के लिए था? अल्बर्ट आइंस्टीन, हरगोविंद खुराना, उसके बाद लिनुस पोलिंग या फिर पॉल वर्गो। तो किसको मिला था? आपकी यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगी, लिनुस पोलिंग को मिला है, ठीक है। एक उनको किसके में शांति के क्षेत्र में और दूसरा साइंस के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, it is important to have a good successful in your career to be. Career में सफल होने के लिए आपके पास क्या अच्छा होना ज़रूरी है? अपीयरेंस, अटेंडेंस, रिस्पेक्ट या फिर एटीट्यूड। आपका रवैया जो है, एटीट्यूड जो है वो अच्छा होना चाहिए, दिखावट चाहे जैसी मर्जी हो। अगला क्वेश्चन है, is said to be father of the Indian space programme. भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है आपके पास डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, उसके बाद ए पी जे अब्दुल कलाम या फिर सतीश धवन, विक्रम साराभाई। किसको कहा जाता है? विक्रम साराभाई को कहा जाता है। आपकी डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, Dandiya Raas is a folk dance of which. Dandiya Raas किसका लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश, झारखंड, गुजरात या फिर ओडिशा? तो किसका है ये आपका? गुजरात का है। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, the famous Nabakalebara festival belongs to which of the following states. प्रसिद्ध नवकलेवारा उत्सव निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? बिहार, उड़ीसा, राजस्थान या फिर वेस्ट बंगाल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास बी, उड़ीसा। जगन्नाथ टेम्पल हमने किया अभी थोड़ी देर पहले पूरी, ठीक है, जगन्नाथ टेम्पल पूरी जो हमने किया था पहले, तो उसमें उसी के हिसाब से, ठीक है, वहाँ पर ये मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपकी बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। Which state of India has lowest sex ratio as per census 2021? 2021 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है? पंजाब, सिक्किम, हरियाणा या फिर जम्मू एंड कश्मीर। तो किस में है? हरियाणा में है। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Which state of India has the lowest area? Bharat के किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे कम है? मध्य प्रदेश, गोवा, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश। तो गोवा का और सबसे अधिक राजस्थान का है। अगला क्वेश्चन है, in which state was Panchayati Raj introduced first? Panchayati Raj किस राज्य में शुरू किया गया था, यानी कि पहली बार फर्स्ट इंट्रोड्यूस कहाँ पे किया गया था इसको? महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला या फिर राजस्थान। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी, राजस्थान में इसको किया गया था। The special Calcutta session 1920 in which Gandhi moved cooperation resolution was presided by. विशेष कलकत्ता अधिवेशन 1920 जिसमें महात्मा गांधी ने असहयोग प्रस्ताव पेश किया, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? ऑप्शन है आपके पास C R Das, Motilal Nehru, B C Pal या फिर लाला लाजपत राय। तो किसके द्वारा की गई थी? लाला लाजपत राय के द्वारा की गई थी। आपकी डी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, which is essential at work because you must be able to work with specially if you do not always agree with them. काम पर ज़रूरी है क्योंकि आपके साथ काम करने में सक्षम होना चाहिए, खासकर यदि आप हमेशा उनसे सहमत नहीं होते हैं। कम्युनिकेशन, कॉरपोरेशन, होनेस्टी या फिर इंटीग्रिटी, क्या होना चाहिए? कॉरपोरेशन होना चाहिए, आपका सहयोग होना चाहिए। Which state has the longest coastal line in India? Bharat में सबसे लंबी तटीय रेखा किस राज्य की है? गुजरात, मध्य पर, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर ओडिशा। तो क्वेश्चन का सही आंसर आपका हो जाएगा ए, गुजरात की है। सबसे लंबी अगर तटीय सीमा की बात करें गुजरात की। The speaker of the Lok Sabha can resign his office by addressing his resignation to. Lok Sabha का अध्यक्ष अपना इस्तीफा संबोधित करके अपना पद त्याग सकता है। वो किसे अपना इस्तीफा दे सकता है? President of India, prime minister of India, deputy speaker of Lok Sabha, Lok Sabha के उपाध्यक्ष को या फिर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो किसे दे सकता है? Deputy speaker of Lok Sabha. अगला क्वेश्चन आपके पास, which one of the following presidents of India held office for two consecutive terms. निम्न में से भारत के किस राष्ट्रपति ने लगातार दो कार्यकाल तक पद संभाला? ऑप्शन है आपके पास doctor S Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain या फिर ए पी जे अब्दुल कलाम या फिर राजेंद्र प्रसाद। तो किसने संभाला? इसका क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास डी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। और पहले आपके राष्ट्रपति कौन थे? वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे।
अगला क्वेश्चन है Quit India movement was launch in response to, Bharat छोड़ो आंदोलन किसके जवाब में शुरू हुआ था? कैबिनेट मिशन प्लान, उसके बाद है Cripps proposal, Simon commission report या फिर वेवेल योजना। तो किसके संबंध में था ये आपका? क्रिप्स प्रपोजल के संबंध में था। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपका, so amongst the following is renowned in the field of painting, निम्न में से कौन चित्रकला के क्षेत्र में प्रसिद्ध है? ऑप्शन है आपके पास प्रोफ टी एन कृष्णन, उसके बाद है राजा रवि वर्मा, प्रवीण सुलाना या फिर राम किंकरी। कौन है आपके यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी रवि, राजा रवि वर्मा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, Bharchukki fall is situated in which state of India? Bharchukki जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश या फिर तेलंगाना। तो किस में स्थित है ये? कर्नाटका में स्थित है। बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। Who said सत्यमेव जयते truth alone will win? सत्यमेव जयते किसने कहा था? महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो इसे कहा गया था मदन मोहन मालवीय के द्वारा। सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, India international cherry blossom festival is usually celebrated in which state? India international cherry blossom festival आमतौर पर किस राज्य में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश या फिर मेघालय। तो इसे मनाया जाता है शिलोंग मेघालय में। डी ऑप्शन आपकी यहाँ पे सही हो जाएगी। India's only active volcano is located in which island? Bharat का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस द्वीप में स्थित है? एलिफेंटा आइसलैंड, उसके बाद है हेलवोक द्वीप या फिर वैरन आइसलैंड या फिर कार निकोबार। तो किसमें स्थित है? वैरन आइसलैंड में, ठीक है, वैरन द्वीप बंजर द्वीप इसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, the northern plains of India are separated from the peninsular region by, Bharat के उत्तरी मैदानों को प्रायद्वीपीय क्षेत्र से किसके द्वारा अलग किया जाता है? ऑप्शन है Vindhya mountain range, Aravalli mountain range, Satpura mountain range या फिर सह्याद्री माउंटेन रेंज। किसके द्वारा किया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपके पास ए, विंध्या माउंटेन रेंज के द्वारा। Hepatitis is general term for a disease that is caused by, hepatitis एक बीमारी है जो, ठीक है, इसके लिए शब्द का प्रयोग है, ठीक है, बीमारी है एक किस्म की जो किसके कारण होती है। ऑप्शन है आपके पास वायरस, बैक्टीरिया, पैरासाइट्स या फिर ऑल these. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा ये वायरस के कारण ये होती है। Which one of the following is not correctly match, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है आपके पास हीमोग्लोबिन स्किन से संबंधित है, विटामिन सी स्कर्वी से, कार्बोहाइड्रेट आपको पोटैटो से मिल जाता है, फैट अगर मोटा होना है आपको तो बटर आप खा सकते हैं, तो ये तो सही है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट पोटैटो ये भी सही है, विटामिन सी स्कर्वी, और यहाँ पे हीमोग्लोबिन सही नहीं है, ठीक है, हीमोग्लोबिन आपका किससे, ब्लड से जुड़ा हुआ है, तो आपकी ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। Rabindranath Tagore was awarded the national prize in literature in the year. Rabindranath Tagore को साहित्य का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? 1908, नाइन, uh, टेन, उन्नीस सौ तेरह या फिर 1914 में। तो कब दिया गया था? यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा आपका सी, ठीक है, 1930 में, उन्नीस सौ तेरह में दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, which organisation operates the FASTag in India? Bharat में कौन सा संगठन फास्ट टैग का संचालन करता है? ऑप्शन है आपके पास Tata consultancy service, highways department of state, national highways authority of India, state bank of India. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, कौन करता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका C, national highways authority of India. अगला क्वेश्चन है, what is cartography? ठीक है, कार्टोग्राफी क्या है? साइंस ऑफ मेकिंग कार्ट्स, गाड़ी बनाने का विज्ञान, science of making maps, science of making sketches या फिर साइंस ऑफ मेकिंग ग्राफ्स। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर बी होगा, साइंस ऑफ मेकिंग मैप्स, मानचित्र बनाने के विज्ञान को कार्टोग्राफी कहा जाता है। The famous artist Bismillah Khan was associated with which of the following? प्रसिद्ध कलाकार बिस्मिल्लाह खान निम्न में से किससे संबंधित है? गिटार, शहनाई, तबला या फिर फ्लूट। तो किससे संबंधित है ये? शहनाई से, ठीक है, बिस्मिल्लाह खान जी शहनाई से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, in which article of the Indian constitution fundamental duties have been enumerated? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? फिफ्टी ए, फिफ्टी टू ए, फिफ्टी वन ए या फिर फिफ्टी थ्री ए। तो किस में किया गया है? फिफ्टी वन ए में किया गया है। सी ऑप्शन आपकी यहाँ पे सही हो जाएगी। When was the atomic bomb dropped on Nagasaki? ठीक है, नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराया गया था? किसने गिराया? अमेरिका ने। और कब गिराया गया? नाइन्थ ऑफ अगस्त 1945, सिक्स्थ अगस्त 1945, थर्ड अगस्त 1950 या फिर फोर्थ अक्टूबर 1952। तो कब गिराया गया? ए ऑप्शन यहाँ पे आपकी सही हो जाएगी, नाइन्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी नाइन में, फाइव में गिराया गया। Who is the author of the book God of Small Things? God of Small Things पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है आपके पास सलमान रुश्दी, विक्रम सेठ, अरुंधति रॉय या फिर तस्लीमा नसरीन। तो कौन है आपकी यहाँ पे? अरुंधति रॉय है, ठीक है, गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स। अगला क्वेश्चन है, who is the thirteenth prime minister of India? Bharat के तेरहवें प्रधानमंत्री कौन है? कौन है नहीं, कौन थे? मनमोहन सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी, नरेंद्र मोदी या फिर पीवी नरसिम्हा राव। तो कौन थे? मनमोहन सिंह थे। और इस समय प्रेजेंट में जो आपके प्रधानमंत्री हैं वो कितने हैं? चौदहवें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो सी ऑप्शन होगी होगी मनमोहन सिंह, ए ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, मैनी साइडेड रियलिटी अनेकांतवाद is the philosophy of which one of the following? बहुपक्षीय वास्तविकता अनेकांतवाद निम्न में से किसका एक दर्शन है? हिंदुइज्म, जैनिज्म, बुद्धिज्म या फिर सिखिज्म। तो किसका है? यहाँ पे बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, जैन धर्म में ही आता है। अगला क्वेश्चन है, who built Rudreshwara temple which has been inscribed in UNESCO's world heritage list? Rudreshwar Rudreshwar मंदिर का निर्माण किसने करवाया था जिसे यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में अंकित किया गया है? ऑप्शन है कृष्णदेव राय, उसके बाद है आपके पास रामलिंगेश्वर स्वामी, गणपति देव या फिर रेचारला रुद्र। तो किसने करवाया था? डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, रेचारला रुद्र ने करवाया था।
अगला क्वेश्चन है longest river flowing in India, Bharat में बहने वाली सबसे लंबी नदी गंगा, ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा या फिर गोदावरी, तो कौन सी नदी है? ए ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, गंगा नदी है। अगला क्वेश्चन है आपके present chief justice of supreme court of India, इस भारत के सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? ऑप्शन है आपके पास जस्टिस रंजन गोगोई, ठीक है, उसके बाद है जस्टिस एन वी रमना या फिर न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा या फिर जस्टिस खेर केहर, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा B, justice N V Ramana. अगला क्वेश्चन है capital of United States of America, संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी क्या है? न्यूयॉर्क, वॉशिंगटन डीसी, बर्न या फिर अटलांटा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। सेवेंटी फर्स्ट की सही ऑप्शन आ जाएगी आपके पास B. When were the first general election held in India, Bharat में पहली बार आम चुनाव कब हुए? ऑप्शन है 1951, 1957, 1872 या फिर 1999। कब हुए? 1951 में हुए थे। ऑप्शन आपकी ये जो है सही हो जाएगी। Who gave the slogan आराम हराम है, आराम हराम है का नारा किसने दिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, उसके बाद बहादुर शास्त्री, टीका लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी। तो किसके द्वारा दिया गया था? ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये दिया गया था। When was Indira Gandhi assassinated? Indira Gandhi की हत्या कब की गई? Thirty first October nineteen eighty four, thirty January nineteen forty eight, second October nineteen eighty eight या फिर third March nineteen ninety nine, nineteen ninety three. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1984, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को की गई। Which is the fastest running animal in the world? दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला पशु कौन सा है? चीता, डॉग, लॉयन या फिर हॉर्स। तो कौन सा है? ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी चीता। When was the atomic bomb dropped on Hiroshima? ठीक है, एक नागासाकी पर गिराया गया था, वो कब गिराया गया था? नाइन्थ ऑफ अगस्त 1945। और हिरोशिमा पर कब गिराया गया था? Nineteen of August for 1945, six August 1945, third August 1950, fourth October 1952। Question का सही आंसर आपके पास आ जाएगा बी, हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को और आपके नागासाकी पर नाइन और 9 अगस्त 1945 को गिराया गया था। गीतांजलि is written by, Geetanjali किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास हो जाएगा ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इसको लिखा गया है। How many articles are there in constitution at present? वर्तमान में संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? 448, 442, 501, 2, ठीक है, या फिर 320। तो कितने हैं? 78 की जो सही ऑप्शन आएगी आपके पास से 448 है, 448 है। Who was the first person to land on the moon? चंद्रमा पर उतरने वाला पहला व्यक्ति कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, उसके बाद है तेंजिंग नोर्गे शेरपा या फिर कल्पना चावला या फिर लाइका। तो लाइका तो चलिए कुत्तियाँ थी, लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास से Neil Armstrong.
अगला क्वेश्चन आपका, Mary Kom is associated with which sport? Mary Kom किस खेल से जुड़ी हुई है? बॉक्सिंग, रेसलिंग, बैडमिंटन या फिर शूटिंग? तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, बॉक्सिंग से जुड़ी हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, where is Dilwara temple located? Dilwara मंदिर कहाँ पर स्थित है? राजस्थान, गुजरात, वेस्ट बंगाल या फिर आसाम? तो माउंट आबू राजस्थान में स्थित है, ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, whose tomb is Vijay Ghat? Vijay Ghat किसकी समाधि स्थल है? लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी या फिर महात्मा गांधी? तो विजय घाट जो है लाल बहादुर शास्त्री की समाधि है, ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस आपको कर लेने अच्छे से, इनमें से ज़रूर कोई ना कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अपने नहीं अच्छे से किए होंगे आप नहीं कर पाएंगे, आप अच्छे से करेंगे कहीं ना कहीं आपके एक दो मार्क्स यहाँ से बन जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.